Hello everyone, welcome to our channel So guys, हम लोगों ने start किया था जो chapter था organic chemistry का chapter number 11 जो कि alcohol, phenol and ether ठीक है और guys हम लोगों ने alcohol, phenol and ether में क्या क्या देखा था हम लोगों ने सबसे पहले alcohol के बारे में introduction देखा था उसके बाद definition देखी थी ठीक है और definition होने के बाद हम लोगों ने क्या देखा था classification of the alcohol ठीक है और classification होने के बाद हम लोगों ने देखा है monohydric, diahydric ठीक है वो सारे alcohol और classification होने के बाद हम लोगों ने देखा था methods of preparation ठीक है जो कि हम लोगों ने start किती और methods of preparation में first methods of preparation देखिती from alkaline, ठीक है, उसके बाद देखिती from alkaline, ठीक है, यहां तक कि हम लोगों ने complete कर दिया था in the last video, ठीक है, आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले है, hydroboration, ठीक है, जो कि alkaline की ही type है, from alkaline ही prepare किया जाता है, ठीक है, और उसके बाद हम लोग देखने वाले है, from reduction of the early head and the ketone, ठीक है, reduction करके early head and ketone का आप लोग को क्या मिल सकता है, alcohol, ठीक है, वो देखेंगे और उसके बाद देखेंगे from grignard reagent, ठीक है, गाईस अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगती होंगी, तो प्लीज आप लोग सब्स्राइब कीज़े और शेर कीज़े, ठी ठीक है, तो जीतने भी वीडियो पहले अपलोड कर चुके, जो नए देख रहे होंगे इस वीडियो को, तो जो अपलोड कर दिये है, alcohol के वीडियो वो पहले देखेंगे आप, ठीक है, तब जाके आप लोगों को ये वीडियो समझ में आएगा, ठीक है, तो सबसे पहले अलकोल, फिनॉल इथा, अल्लियाइट की टोन कर रहे होंगे, जितने भी चाप्टर से आप लोगों के आएंगे, ठीक है, रियाक्शन के जो रिलेटेड है, वो सारे क्या करेंगे, बहुत ज्यादा बेटेश वाले, ठीक है, तो आप लोगों को वो सारे चाप्टर आने ही चाहिए, बहुत इंपोर्टन्ट है, ठीक है, तो ध्यान से उसको देखिए, पड़ी और गूड लिसनर बनिये, ठीक है, चले तो स्टार्ट करते हैं, अलकोल, फिनॉल इन, इथर और उसकी सबसे पहले देखेंगे, हम लोग मेथड्स अप्रिपरेशन, ठीक है, तो मेथड मेथड्स अप्रिपरेशन का मिलिंग क्या होता है, अगर मेथड्स अप्रिपरेशन ऑफ अलकोहल बोल रहे हैं, तो आप लोगों को प्रिपेर करना है, अलकोहल को क्या करना है, प्रिपेर मतलब आप लोगों को अलकोहल को बनाना है, ठीक है, तो अलकोहल आप लोगों का पर ठीक है अगर आप लोग को बोला गया from alkin तो आप लोग को alkin कौन से साइट पर लेना पड़ेंगा reactant साइट पर ठीक है तो अभी हम लोग देखेंगे from alkin में जो की second है हम लोग की reaction ठीक है जो की है hydroboration oxidation reduction ठीक है hydroboration हम लोग meaning पर देखेंगे इसका क्या होता है hydroboration of oxidation and reduction ठीक है तो सबसे पहले आप लोगो को hydroboration of oxidation and reduction ठीक है तो oxidation तो यहाँ पर नहीं हो रहा oxidation चाहे वो another reagent use करते ठीक है इसलिए हम लोग oxidation यह word हटा देंगे हम लोग सिफ reduction रखेंगे ठीक है यहाँ पर क्या होंगा reduction होंगा तो reduction का meaning क्या होता है गाईज आप लोग को जानते हो ठीक है हम लोगोंने redox reaction पड़ा है 11th class में ठीक है तो reduction का meaning क्या होता है addition of hydrogen addition of hydrogen ठीक है जहाँ पर आप लोग addition करूंगे hydrogen का हम लोग उसको क्या बोलते है reduction और बहुत से definitions है reduction की ठीक है reduction मतलब gain of electron ऐसा भी बोलते है reduction मतलब क्या बोलते हैं हम लोग addition of the hydrogen यह दो चीजे भी ध्यान में रितो भी बहुत है ठीक है reduction मतलब होता है gain of electron और addition of the hydrogen atom ठीक है अब देखेंगे hydroboration अब यह hydroboration क्या होता है ठीक है देखे जाए तो borine के बहुत सारे molecules होते है ठीक है जैसे कि है B2S6 di borine बोलते हैं हम लोग इसको ठीक है BH3 borine क्या बोलेंगे borine ठीक है बहुत सारे है 9 BBN वगेरा बहुत सारे है ठीक है यह क्या है boration है ठीक है मतलब addition of the किसका addition करूंगे आप लोग borine का ठीक है borine molecule आप लोग क्या करूंगे अलकीन में add करूंगे अभी हम लोग देख रहे हैं किससे from अलकीन से ठीक है तो from अलकीन में आप लोग क्या करूंगे ठीक है अब देखे जाए तो boration के process में होंगा क्या ठीक है तो सबसे पहली बात लिखते हैं यह कैसी process है गाई इंडारेक्ट है इंडारेक्ट है ठीक है कुन सी method यहाँ पर यूज होंगी indirect method मतलब direct अलकोल का formation होने वाला है क्या नहीं ठीक है उसके बाद यहाँ पर आप लोग ऐसे reagent कौन लोगे BH3 and H2O2 को इसको लोगे आप BH3 and H2O2 को ठीक है रियेजन के तोर पर उसके बाद यहाँ पर rule कौन सा follow होंगा गाईज अंटी मार्फोनिक rule अंटी मार्फोनिक रूल ठीक है यहाँ रूल क्या होंगा यहाँ पर follow होंगा कौन सा rule अंटी मार्फोनिक रूल ठीक है तो हैड्रेपोरेशन की प्रोसेस कैसी है सबसे पहले तो indirect method है ठीक है यहाँ पर BH3 and H2O as a reagent यूज किये जाएंगे as a reagent यूज किये जाएंगी ठीक है और कौन सा rule follow किया जाएंगा गाईज अंटी मार्फोनिक रूल ठीक है और अंटी मार्फोनिक रूल हम लोग ने लास्ट इसमें भी पढ़ा है जहाँ पर क्या होता है negative part goes to the more number of more number of hydrogen atom ठीक है मार्फोनिक के opposite क्या होता है गाईज अंटी मार्फोनिक रूल किसके opposite मार्फोनिक के opposite होता है अंटी मार्फोनिक रूल यहाँ पर क्या होंगा negative part goes to the more number of hydrogen atom and positive part goes to the less number of hydrogen atom ठीक है तो negative part जो होंगा वो किसके पास जाएंगा अंटी मार्फोनिक में more number of hydrogen atom ठीक है और positive part जो होंगा वो कहाँ पर जाएंगा less number of hydrogen atom के तरब ठीक है मतलब मार्फोनिक में क्या होता था इसके opposite होता था लेकिन अंटी मार्फोनिक क्या है negative part goes to the more number of hydrogen atom and the positive part goes to the less number of hydrogen atom ठीक है तो यहाँ पर यह क्या है इसके basic जो है जो इसमें होने वाला है वो हम लोगों ने देखा ठीक है अभी क्या देखेंगे इसकी reaction देखेंगे ठीक है और इसका statement देखेंगे कि statement आप लोग क्या लिखोंगे यहाँ पर देखो फिल अभी हाँ पर statement आएंगा जैसे के आप लोग इसको fourth point करके लिख सकते हैं यह तो short notes हो है ठीक है आप लोग को बहुत काम में आँगे यह जो चीज़े हैं वो ठीक है देखो अलकीन अलकीन reacts with अलकीन reacts with boran boran to give try alkyl boran ठीक है जभी भी अलकीन react होंगा boran के साथ क्या देंगा वो हम लोग को try alkyl boran ठीक है which upon एक मिनित so which upon subsequent with the S2O2 ठीक है H2O2 के साथ क्या किया जाएंगा इसका hydrolysis hydrolysis to give to give alcohol क्या देंगा वो हम लोगों को alcohol ठीक है मतलब सबसे पहले आप लोग alkyne को traded react करोंगे किसके साथ boran के साथ ठीक है boran के साथ react होने के बाद उसको react किसके साथ करोंगे H2O2 के साथ ठीक है दें hydrolysis होने के बाद आप लोगो को क्या मिलेंगा alcohol ठीक है चल अब reaction देखते है कि reaction क्या होंगी देखो भी alkyne लिया C double bond C ठीक है यह alkyne है उसको react करोंगे किसके साथ boran के साथ hydrogen hydrogen और यहाँ पे भी क्या है hydrogen ठीक है यहाँ पे होंगी reaction ठीक है तो आप सबसे पहले क्या होंगा hydrogen क्या होता है इलेक्ट्रॉन hydrogen बोरोन क्या होता है electron deficient species electron deficient species होती है ठीक है अब deficient क्यों बोला गया देखो boron atomic number कितना होता है गाईज 5 ठीक है यहाँ पे लिखते है boron atomic number कितना है 5 1s2 2s2 2p1 ठीक है अब 2p1 की अगर बात की जाए तो इसमें कितने orbital आते है 3 2px 2p1 2pz ठीक है तो hydrogen कितने है यहाँ पे 3 hydrogen ठीक है तो hydrogen क्या होगा यहाँ पे double रहेंगा यहाँ पे single और यहाँ पे single ठीक है तो देखा जाए तो last valence field में कितने है total 4 electron hydrogen की तो उसको 3 मिर रहे electron तो दे रहे है hydrogen ठीक है फिर भी electron देने के बाद वो stability gain कर रहा है क्या नहीं कर रहा है ठीक है तो इसी के कारण हम लोग क्या बोलेंगे कि boron क्या है electron deficient species ठीक है और electron deficient species होने के कारण ठीक है यह boron कहाँ पे attack करेंगा carbon पे ठीक है अब जैसे carbon पे attack करेंगा यह boron क्या हो जाएंगा गाइस break ठीक है तो यहाँ पे हम लोग को क्या मिलेंगा c c ठीक है यहाँ पे h और यहाँ पे b b sorry यहाँ पे c b h 2 ठीक है और यहाँ पे क्या आएंगा h and h ठीक है क्योंकि एक h देखो एक h तो यहाँ पे जाएंगा ठीक है तो यहाँ पे क्या बचेंगा फिर b h 2 ठीक है क्योंकि देखो यहाँ पे बनता कैसे mechanism में आप लोग को बताने वाली हूँ लेकिन फिर भी थोड़ा हम लोग यहाँ पे देख लेते एक रहेंगा पॉजिटिव दूसरा क्या रहेंगा निगेटिव ठीक है अब यह जो निगेटिव है ठीक है वो कहाँ पे अटेक करेंगा according to the मारफोनी क्रूल हम लोगो ने क्या देखा है अंटी मारफोनी क्रूल क्या देखा है अब यह तो सिमेट्रिकल है तो इसलिए यहाँ पे कर दो यहाँ पे कर दो कहीं पे भी चलेंगा तो सिमेट्रिकल है तो यहाँ पे अंटी मारफोनी क्रूल तो फॉलनी होने वाला तो यह जो H है वो यहाँ पे अटेक करेंगा बॉन्ड के होंगा break H ने attack करने के बाद यहाँ पर बचा कॉन B वो यहाँ पर आके attack करेंगा ठीक है तो यहाँ पर क्या रहेंगा B H ठीक है B H और यह H ठीक है उसके बाद यह react किसके साथ करेंगा H2 O2 के साथ किसके साथ H2 O2 के साथ अगर H2 O2 की बात की यहां पर कैसे है OH and OH एसा रहेंगा क्योंकि H20O मतलब हम लोग कैसे लिखते हैं H20O को H and OH ठीक है लेकिन यहां पर क्या O2 तो क्या रहेंगा OH ठीक है यहां पर क्या होँगा एक OH यहां पर जाके attack करेंगा ठीक है फिर से एक बार देखते हैं, देखो, BH3 था, ठीके, बोरॉन क्या है गाईज, इलेक्ट्रोन डिफिशेंट है, इलेक्ट्रोन डिफिशेंट है, तो वो क्या करेंगा, यहाँ पर अटेक करेंगा, ठीके, यहाँ पर अटेक करने के बाद, हैड्रोजन यहाँ पर कर रहा है, और वहाँ पे replace हो जाएंगा ठीके तो यहां पर क्या मिलेंगा हम लोगों को अल को होल हम लोग mechanism देखेंगे हैं कि इसका detail में क्या होता है ठीके तो अल को clear ही ठीके तो इस विसे हम लोग किस में देखें शिमेट्रिकल में सिमेट्रिकल में तो कुछ प्रॉब्लेम नहीं ना इधर के साइट पर बियेज डाल दवाउब यहाँ पर एज डाल दवाउब यहाँ पर भी एस कुछ भी चलेगा टिकैं लेकिन अन्सिमेट्रिकल अलकिन में क्या प्रॉब्लम जाता है वह हम लोग देखेंगे ठीके इसके भीले mechanism और वह सारे चीजी देखने से पहले अप लोग इस स्क्रिंशोट निकाल लो ठीकर है दोग ऑघ hè। हईड्रो पोरेशन में क्या है कुझ सी मेसी मेघ्टाड है इंड़ायक मेर्थाड है ःते हैं इसके बाद क्या है कौन से बोरेन हम लोग देखेंगे कि ट्रायल्किल बोरेन का फॉर्मेशन कैसे होता है और देन भीज गिव्ज अपान दा सबसेक्वेंट विद धे एस्टो ओ टू टू के साथ रियक्शन देने के बाद हम लोग को क्या मिलेंगा अलकुहोल क्लियर है अब इसके बाद हम लोग देख अड्रो बोरेशन रिडक्शन में हम लोग देखा था सबसे पहले हम लोग उने देखा था सिमेट्रिकल अलकिन के लिए ठीक है तो सिमेट्रिकल अलकिन की जनरल रियक्शन क्या देखी थी हम लोग उने C double bond C ठीक है उसके बाद किसके साथ ट्रेटेट क्या उसको BH3 के साथ ठीक है, BH3 के साथ करने के बाद हम लोगों को मिला C, C, double bond C, ठीक है, sorry, single bond, यहाँ पर आएंगा H, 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 ठीक है, और यहाँ पर आएंगा B, ठीक है, उसके बाद हम लोगों ने किसके साथ iterated किया था, H2O2, ठीक है, और यहाँ पर basic medium होता है, टैक उनसे medium होता है, basic medium, ठीक है, reaction हम लोगत, और यहाँ पर क्या बनेगा C, C, और यहाँ पर बनेगा alcohol, ठीक है, यहाँ तक क्ये हम लोग उन헤ने देखा था, symmetrical alkaline में, ठीक है, अभी अगर unsymmetrical alkaline है, अगर unsymmetrical alkaline है, मतलब क्या कि कारवन के दोनों साइट पे क्या है सेम ग्रूप प्रेजेंट नहीं है ठीके तब क्या होंगा जैसे कि CH3, CH1, CH2 अब ऐसा ग्रूप है ठीके अंसिमेट्रिकल में अब इस अंसिमेट्रिकल में हम लोग किस वे से BH3 का एडिशन करेंगे ठीके कौन साइट रूल होँगा यहा पर पिर अंठी मार्फोनिक रूल कोई मार्फोनिक रूल के दूर हूँगा वो रिए एक्शन ओकर ढ़नगी ठीके चलो तो हम लोग देखेंगे अभी अंसिमेट्रिकल अल्कीन मेब कैसे किया जाएंगा ठीके और उसका मेकानिजम भी देखेंगे चलो देखेए गाई ध्यान से देखें अब इसको ठीक है हम देखने वाले हैं अन्सिमेट्रिकल अलकीन में क्या होगा ठीक है so in the unsymmetrical हम लोग किसके साब से जाते है anti-marphonic rule के साब से anti-marphonic rule ठीक है और इस rule में जो बोला गया है वो हम लोग note करके लिख देंगे कि क्या बोलते है इस rule में negative part negative part goes to ठीक है negative part कहाँ पर जाएंगा negative part goes to more number of hydrogen atom ठीक है and positive part positive part goes to less number of hydrogen atom ठीक है यह क्या था उसका statement कि भाई अगर वहाँ पर negative part है तो वो किसके पास जाएंगा जहाँ पर more number of hydrogen atom होंगे ठीक है और positive part कहाँ पर जाएंगा जहाँ पर less number of hydrogen atom होंगे ठीक है चलो तो हम लोग देखेंगे अभी mechanism तो हम लोगों ने बोला था when the alkyne ठीक है alkyne को react किया जाएंगा borine के साथ वहाँ पर B2S6 भी हो सकता है वहाँ पर BH3 भी हो सकता है ठीक है borine के साथ अगर react करूंगे तो आप लोगों को मिलेंगा try alkyl borine ठीक है तो सबसे पहले borine क्या है मैंने आप लोगों को बोला borine क्या है electron deficient species ठीक है borine क्या है electron deficient species electron deficient species ठीक है deficient species इसी के कारण हम लोग उसको क्या बोल रहे है electro file क्या बोलते है electro file ठीक है अब देखते borine को electron deficient को बोला गया डिफिशन्ट और उसके साथ इलेक्ट्रोफाइल क्यों बोला गया बोरेन का अटॉमिक नंबर कितना है फाइव लेक्ट्रोनिक ओंपरेशन इस वन एस टू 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 पी वन ठीक है इसके पहले एक्स्प्रेंट किया लेकिन अभी हम लोग हम लोग को मेकानिजम देखना इस के साथ बॉन का फोरमेशन करेंगे यहा पर हो जाएंगा डबल डबल ठीक है तो यहां पर देखा जाए तो टू पी जेड यह क्या है वेकन्ट है ठीके, so according to the octet rule, हम लोग क्या बोलते है, stability कब आ सकते है, कि उसके last valence shell में कितने electron होंगे, guys, total 8 electron, लेकिन यहाँ पे कितने है, total 6 valence shell, 6 valence electron है, ठीके, तो अब यह से यह क्या है, unstable है, तो वो stability पाने के लिए क्या करेंगा, किसी दुसरे के साथ bonding का formation करेंगा, ठीके, और वही stability लिए, boron किसके साथ react होता है, अलकीन के साथ, समझ में आया, क्यों, clear हो गया, फिर से एक बार देखेंगे, boron को हम लोग क्या बोलते है, electron deficient और electrophile, क्या बोलते है, electron deficient and electrophile, ठीके, अब boron का atomic number देखूंगे, तो 1s2, 2s2, 2p1, ठीके, last valence shell में कितने electron है, guys, 3 electron, और जब hydrogen के साथ bonding का formation करेंगा, तो कितने हो जाएंगे, 6 electron, ठीके, अब total valence shell में कितने electron है, 6 electron है, ठीके, अब वो जो 6 electron होंगे, ठीके, according to the octodule, वो complete है, कि हम लोग को कितने चाहिए, 8 electron चाहिए, है, कितने 6 electron, मतलब वो क्या है, deficient है, ठीके, और वो deficiency, वो कम करनी के लिए, मतलब व कैसे रिया करता है, तो देखो, हम लोगों ने लिया, unsymmetrical alkin, CH3, CH1, CH2, लिया, अब देखो, B का जो boron है, ठीके, उसका जो एक है, लोग ऐसे निकलते हैं, इसको, यहाँ पर H, यहाँ पर ठीके, एक जो है, वो क्या है, vacant है, P जो orbital है, P orbital क्या है, गाईज, एक P orbital है, ठीके और यहाँ पर क्या है, double bond, ठीके, तो वो क्या करता है, यह जो boron है, वो किसके उपर attack करेंगा, इस जो delocalized electron, यह जो pi electron है, उसके उपर क्या करेंगा, ठीके, और यह attack करने के बाद, यह जो electron है, वो कहाँ पर आ जाएंगा, यहाँ पर, मतलब boron के P orbital पे, ठीके, अब जैसे दिखो, अब ध्यान से देखो, ठीके, क्या किया, boron था electron deficient, स्टोरी देखो, क्या है, उसकी, boron क्या है, electron deficient है, चलो, एक आदमी है, जो कि क्या है, deficient है, अब deficiency, अगर उसको किसी के पास से पैसे मिल रहे होंगे, ठीके, उसकी deficiency क्योर हो रही होंगे, ठीके, तो वो क्या कर और ट्राइक करने के बाद यहां पे देखो अब जैसे ही यह अपने तरफ साथ करेंगा यह बोरॉन काप एट्रायक करेंगा CS2 के तरह अब यहाँ पर जो अटेक कर रहा है वो according to the marphonic rule भी है sorry anti-marphonic rule की इसाब से भी है क्यों क्योंकि negative part B जो है वो क्या हो गया negative Q उसने क्या कि electron accept के ठीक है negative part goes to the more number of hydrogen atom ठीक है अगर यह यहाँ पर जाता बोरान अगर यहाँ पर जाता तो यह क्या बनता primary बनता ठीक है तो primary कैसे बनता देखो अगर हम लोग देख रहे हैं इसने loss कर दिया तो एक के उपर है positive charge और दूसरे के उपर है negative charge अगर पहल इसके उपर positive इसके उपर negative है तो हम लोग को कैसे मिलेंगा product देखो ऐसा CH CH2 positive है negative charge जाएंगा तो यहाँ पर क्या आएंगा B ठीक है और एक hydrogen यहाँ पर जाएंगा according to the anti-marphonic rule ठीक है anti-marphonic rule क्या बोलता है negative part के तरफ कोन जाता है और negative part के तरफ कोन जाएंगा जो reagent का negative part होंगा वो कहाँ पर जाएंगा जहाँ पर more number of hydrogen atom है ऐसा ठीक है लेकिन यहाँ पर exactly होता क्या है कि इसने डोनेट करने के बाद मतलब यह electron यहाँ पर आने के बाद इसके उपर आता है negative ठीक है और इसके उपर आता है positive अब ऐसा क्यों हुआ क्यों कि देखो अगर इसके उपर positive charge आया तो ये क्या हुआ 1 degree क्योंकि इसको क्या Aq alkyl group अटाच है ठीक है लेकिन अगर positive charge वहाँ पर आता है तो ये कुन सा बनता है guys 2 degree carbocatine 2 degree carbocatine ऐसा बनता है ठीक है तो अब्वेस है आप लोग जानते हो कि 2 degree is more stable than 1 degree carbocatine वो चीज होने के लिए ये क्या करेंगा ये जो boron है वो यहाँ पर attack करेंगा और यहाँ जैसे boron यहाँ पर attack करेंगा वैसे ये hydrogen कहाँ पर जाएंगा इस CH पर जाएंगा clear हो गया ठीक है फिर इसे एक बार देखेंगे हम लोग उने लिया है CH3, CH double bond, CH2 ठीक है अभी हाँ पर है boron में electron deficient species जो कि है vacant p orbital vacant p orbital stability पाने के लिए ये जो delocalized electron है मतले जो pi bond है उससे क्या करेंगा electron लेंगा ठीक है electron लेने के बाद CH2 के उपर कुन सा charge आएंगा CH2 के उपर आएंगा negative charge और CH2 के उपर आएंगा positive charge क्योंकि अगर CH2 के उपर positive charge आता है तो वो ज़्यादा stable होता है clear हो गया चलो अब stability के हिसाब से जैसे ही यहाँ पर यह जो boron है वो electron ले लेंगा वैसे यह hydrogen जो है यहाँ पर यह hydrogen है ठीक है यह hydrogen वैसे ही CH के उपर attack करेंगा clear हो गया ठीक है तो हम लोगों को देखो next product क्या मिलने माला है next जो होँगा वो क्या मिलेंगा हम लोगों को वो मिलेंगा यहाँ पर CH3 CH2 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 और यहाँ पर मिलेंगा BH2 clear हो गया अभी भी देखो फिर अभी आप लोग देखोंगे तो फिर से यहाँ पर vacancy है stable है क्या वो नहीं है ठीक है तो फिर से वो किसके साथ react करेंगा unsymmetrical alkin के साजों के CH3 CH double bond CH2 ठीक है फिर से वही tendency रहेंगी क्या होंगा यहाँ पर बोरॉन है ठीक है दो hydrogen है उसके साथ और एक क्या है vacant है एक क्या हो गया vacant हो गया ठीक है फिर से क्या होंगा यह जो double bond है यह इस vacant electron पर आएंगा ठीक है फिर से यहाँ पर क्या हो जाएंगा positive और यहाँ पर क्या हो जाएंगा negative ठीक है तो आप लोगों को देखो अब यह जो है ठीक है यह जो completely CH है वो कहाँ पर जाके attach होंगा यहाँ पर तो यहाँ पर आप लोगों कैसे मिलेंगा B ठीक है CH2 CH2 CH3 और यहाँ पर क्या हैंगा यह वाला यह already इसको attach है तो CH2 CH2 and CH3 और एक hydrogen ऐसे कि एफिर से वही जो हम लोगों नहीं हर पर देखा फिर से वही होंगा ठीक है अब यहाँ पर फिर से और एक hydrogen बाक है ठीक है अब क्या होंगा फिरसे वही reaction आईगे ठीक है तो फिर से आप लोगों को यहाँ पर क्या मिलेंगा देखो CH3, CH3 है, CH2 है, CH2 है, ठीक है, B, बोरॉन, CH2, CH2, CH3, और यहाँ पर क्या है गाइस, हैड्रोजन, लियर है, अब देखो, फिर से क्या होंगा, यहाँ पर एक वैकन्ट और्बिटल है, ठीक है, हम लोग फिर से अडिशन करें कि अंसिमेट्रिकल अल्गिं का, जो क्योंगा, CH2, डबल बॉन्ड, CH3, फिर से यह कहाँ पर जाएंगा, इस वैकन्ट और्बिटल पर जाएंगा, ठीक है, वैकन्ट और्बिटल पर जाने के बाद, एक हैड्रोजन निया से क्या होंगा, निकल जाएंगा, जो कि H के उपर अटैक करेंगा, तो आप लोगों को फिर से क्या मिलेंगा, यहाँ पर, CH3, CH2, CH2, B, CH2, CH2, CH3, और यहाँ पर बनेंगा, CH2, CH2, and CH3, तो यह क्या हो गया, गाईज, हम लोगों का, ट्राइ, अलकील, बोरे, अब क्या बन गया, यह इलेक्ट्रोन, डिसेंडर, क्योंकि उसके जितने भी थे, वह सारे क्या हो गया, फुल्फिल्ड हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर क्या बन गया, गाईज, वो इलेक्ट्रोन, रीच, मतलब वो स्टेबिलिटी गेंड कर चुक ठीक है, और इस वे से हम लोग क्या करेंगे, ट्राइ, अलकोहल कैसे बनेगा, ठीक है, तो उसके पहले आप लोग इसका स्क्रिंशॉट निकाल लो एक, ठीक है, और आप लोग थ्यान से देखेगा इस चीज को, ठीक है, यह बी क्या होता है, इलेक्ट्रोन डिफिशन, करेंगा, ठीक है, जैसे ही अपने दो इलेक्ट्रोन यहाँ पर डोनेट करेंगा, तो यही कार्बोकाटाइन होगा, क्या नहीं, ठीक है, कार्बोकाटाइन होने ही नहीं देता वो, ठीक है, सिंप्ली स्टेबिलिटी गें करने के लिए, क्योंकि जितना ज़्यादा कार्बो किर बोरान का फॉर्मेशन कर लिया ठीक है अभी आगे देखेंगे कि मेकानिजम कैसे जाएंगे देखो तो हम लोगा ट्रायल किर बोरान मतलब हम लोगों ने कैसे किया था CH3, CH2, CH2 3 times है 1, 2 and 3 times तो यहाँ पर 3 times देदेंगे और यहाँ पर क्या आएंगा गाईज बोरान ठीक है अभी इसको ट्रेटिट किसके साथ करेंगे हम लोग H2O2 ठीक है in the presence of the basic medium किसके presence में basic medium के presence में अब गाईज H2O2 को आप लोग ऐसे भी लिख सकते हो OH and the OH ठीक है? OH and the OH ठीक है लेकिन यहाँ पर देखो यह जो हम लोग का अलकेन है वो 3 times है तो यह भी हम लोग को कितने times लेना पड़ेंगा? 3 times अब देखो ध्यान से OH, OH कितने times है गाई? 3 times तो अब हम लोग इसको break कर देंगे ठीक है? तो एक जो OH है वो यहाँ पर जाकर अट CH2 CH2 OH देखो हम लोग को क्या मिल गया गई? प्राइमरी अलकोहल ठीक है? जो हम लोग का क्या था? प्रोडक्ट ठीक है? और प्लस यहाँ पर क्या मिलेंगा? BOH3 या फिर H3BO3 ऐसे अभी आप लोग लिग सकते हो इसको क्या बोला जाता है? बोरीक आसीड बोरीक आसीड ठीक ठीक है? तो इस वेसे यहाँ पर क्या होंगा? मेकैनिजम के थ्रू अलकोहल का फॉर्मेशन हो जाएंगा ठीक है? एक चीज अब यहाँ पर ध्यान में रखना है है यहाँ पर यहाँ पर जो यह हैड्रोजन आता है वो कहा से आता है इस BH3 से? बोरान से ठीक है? और OH होज़ हींगे hydroboration of the reduction ठीक है? तो इहाँ पर क्या हुआ? reduction किसका हुआ? हम लोग ने BH3 में बोरान के इसमें किसका reduction करते थे? addition करते थे? मतलब हम लोग क्या कर रहे है? reduction, reaction को follow कर रहे है लियर हो गया? ठीक है? तो इहाँ पर खतम होता है hydroboration of the reduction ठीक है? हम लोग इसके बाद थोड़े से उसके दो examples देखेंगे ठीक है जहां पर हम लोग mechanism भी draw करेंगे एक बार और क्या देखेंगे कि कैसे question आप लोगों को आ सकते हैं वह हम लोग attempt करेंगे ठीक है तो next हम वह देखेंगे आप स्क्रिंशॉट निकालो एक बार अब देखेंगे हम लोग example देखेंगे कि Hydroboration के अगर आप लोगों को एस example आते हो तो कैसे attempt करोंगे ठीक है कहीपर अगर आप लोगों को दिया है टू methylrophane ठीक है और आप लोग सो का mechanism लिखो तो mechanism अगर आप लोगो लिखने को बोला तो आप लोग कैसे करोंगे ठीक है हम लोग एक एक्जाम्बल स्वाल करके दिखें चलो तो start करते हैं mechanism सबसे पहले अगर आप लोग देखना कि अगर आप लोग को कभी भी बोर्ड में अगर question आता है तो सबसे पहले आप लोग दिखुंगे कि वो question कितने marks का है अगर three mask का question है तो आप लोग क्या करूंगे statement दोंगे ठीक है और उसके बाद statement देने के बाद आप लोग reactions लिखुंगे ठीक है अगर five mask का question आला है तो आप लोग को statement देना पड़ेंगा उसके बाद reaction और उसके बाद उसका mechanism देना आप लोगों को compulsory है mechanism आप लोग को देना ही पड़ेंगा ठीके guys, चलो तो देखते हैं हम लोग का कैसे solve करेंगे हम लोग इसको, तो mechanism सबसे पहले ठीके और किसकी सबसे जाएंगे guys, anti-marphonic rule, जो कि हम लोग ने इसके पहले देखा है ठीके, चलो, तो क्या होंगा हम लोग का example है CH3 C CH3, double bond CH2, कौन attack करेंगा, BH3 यह है boron boron और boron हम लोग ने देखा था कि यहाँ पर क्या होता है गाईज, boron क्या है, electron deficient है और क्या है, electrophile है, ठीके, तो उसके पास क्या है guys, vacant orbital है, ठीके तो वो stability पाने के लिए मतलब उसके last valential में कितने electron होता है 6 electron होता है, ठीके तो stability gain करने के लिए वो क्या करेंगा अपने vacant orbital को fulfill करने के लिए, यह de-localized जो electron है, pi electron है, उनसे क्या करेंगा electron लेंगा, ठीके अब electron लेने के बाद, यहाँ पर कैसे होंगा electron लेते ही, जैसे यहाँ से electron लेंगा वैसे ही क्या होंगा, यहाँ से hydrogen निकलेंगा, hydrogen अपने 2 electron कहाँ पर देंगा, यहाँ पर ठीके, इस वाले carbon atom की तरप, ठीके तो यहाँ पर क्या होंगा, CH3 CH CH3 और यहाँ पर बनेंगा CH2, और यहाँ पर यहाँ पर जाके, यहाँ पर जाके कोन अटेच होंगा, यह जो boron है, वो कहाँ पर अटेक करेंगा, इस CS2 पर तो यहाँ पर मिलेंगा हम लोग को H और यह H, clear हो गया अभी भी अगर आप लोग देखूंगे, तो यह क्या है, electron deficient है, ठीक है, fulfilled हुई है क्या उसकी balance ही नहीं, तो फिर से एक बार हम लोग इसके साथ treated करेंगे उसको, फिर से एक बार हम लोग लेंगे alken, unsymmetrical alken, ठीक है, तो फिर से क्या होंगा unsymmetrical alken, लेने के बाद, जो vacant orbital है, वो कहाँ पर जाएंगा, यहां से electron को अपनी तरफ attack करेंगा, electron को अपनी तरफ attack करते ही, यह boron CH2 के उपर attack करेंगा, और यह hydrogen किसके तरफ जाएंगा, इस वाले carbon के तरफ, ठीक है देखो, अब carbon की तरफ जाने के बाद, यह वाला bond मैं यहां से attack करेंगा, यह boron कहाँ पर गया, इस vacant orbital पर, ठीक है और इस वाले hydrogen ने कहाँ पर attack किया, जैसे ही, boron यहाँ पर जाएंगा, वैसे यह वाला hydrogen कार्बन के उपर attack करेंगा, तो यहाँ पर हम लोग को क्या मिलेंगा, CH3, CH, CH3, CH2, boron, ठीक है, यह CH2 boron का attack है, तो यहाँ पर बनेंगा, यह वाला CH2, CH, CH3, और यह बनेंगा, CH3, और एक hydrogen यह जो है, यह वाला hydrogen as it is, जैसे के वैसे रहेंगा, ठीक है, अब यह hydrogen होने के बाद, फिर से किसके साथ reaction देंगा, फिर से हम लोग अड़ करेंगे, यहाँ पर CH3, CH2, double bond, CH3, ठीक है, सरी, double bond और यहाँ पर रहेंगा, CH3, ठीक है, तो फिर से हम लोग को यहाँ पर क्या मिलने वाला है, boron, ठीक है, यहाँ पर मिलेंगा हम लोग को boron, और 3 molecules आएंगे इसके, तो CH3, फिर से एक बार यहाँ पर CH3 अटच होंगा, यहाँ पर होंगा CH2, यहाँ पर CH2 चाहिए, और यहाँ पर आएंगा CH3, ठीक है, तो फिर से यहाँ पर CH3, और यहाँ पर आएंगा CH2, कितने टाइमस आएंगा, 3 ताइमस, clear हो गया, अब यह होने के बाद, फिर से यहाँ पर रियाक्शन होंगी, किसके साथ, H2O2 के साथ, in the presence of basic medium, that is the OH, ठीक है, अब H2O2 को हम लोग कैसे लिखेंगे, OH, OH के तरफ से, ठीक है, तो क्या होंगा, एक जो OH है, वो बोरॉन के साथ रियाक्ट करेंगा, और दूसरा OH कहाँ पर जाएंगा, अलकेन के पास, तो यहाँ पर बनेंगा, CH, CH3, ठीक है, CH2, OH, कितने टाइम्स गाईज, तो यह भी हम लोग को कितने टाइम्स लेना पड़ेंगा, 3 टाइम्स, प्लस, H3, BO4, या फिर आप लोग क्या दे सकते हो, BOH3, ठीक है, देखो, तो हम लोग का प्रोड़क्ट बन गया यहाँ पर, CH3, CH3, CH2, OH, ठीक है, तो अगर आप लोग को कभी दिये गया, example, तो आप लोग इस वे से उसको solve करोंगे, ठीक है, गाईज, हुपसो, आप लोग को यह सारी चीजे समझ में आगे होंगी, तो आज हम लोग को ने क्या देखा था, hydro, boration, ठीक है, अगर आप लोग को यह सारी चीजे समझ में आगे होंगी, तो आप लोग घर पे उसके mechanism को लिख के देखे, ठीक है, बहुत बार उसकी practice कीज़े, तब जाके आप लोग को एक बार भी अगर mechanism fix हो गया, तो आप लोग भूलूंगे नहीं, ठीक है, तो गाईज, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लोगी होंगी, तो प्लीज, like, share and subscribe, ठीक है, इससे आप लोग को और अच्छी अच्छी वीडियो मिलेंगे, और next वीडियो में हम लोग देखने वाले है, reduction of the carbonyl compound, जो क्योंगा, aldehyde and the ketone, ठीक है, वो हम लोग देखेंगे next वीडियो में, so thank you.